हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज की लेटेस्ट अपडेट है जो कि बताने जा रहा हूँ। तो बड़ी खबरें आज है जिसका आप बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहे थे। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले BIHAR DAROGA और बिहार सिपाही का विज्ञापन का ऑफिशियल क्या नोटिफिकेशन आया है उसके बारे में देखेंगे। तो ये आप देख रहे हैं Bihar Police का है जो कि ट्विटर है, और ये ट्विटर दिखाने का उद्देश्य क्या है, आप जैसे ही ये Bihar Police Twitter Google पर लिखेंगे तो ये आएगा। उसके बाद आप नीचे जाएंगे तो ये कल का है जो कि एक लेटर है जो कि काफ़ी और अखबारों में भी आज है जो कि आई है। इसको बड़ा करके देखते हैं आखिर इसमें क्या है। तो ये आप देख सकते हैं, Bihar Police मुख्यालय में दिनांक 22 से 11 2022 को मंगलवार को आयोजित सभी क्षेत्र जिलों वरीय पुलिस अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। मूल क्या है इसको देखते हैं। तो मूल जो है आपको ये लेटर में ही छिपा हुआ है। और ये आप देख सकते हैं, श्री जितेंद्र सिंह गंगवार अपर पुलिस महानिदेशक मुख्यालय के द्वारा क्षेत्रीय पदाधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा गया कि दस हज़ार चार सौ उनसठ नवनियुक्त पदाधिकारी विज्ञापन प्रकाशित या प्रसारित किया जा रहा है, जिसे यह सूचना दिया जा रहा है ऐसे अभ्यर्थी जो 30 नवंबर तक अपना योगदान देना सुनिश्चित करें, अन्यथा उनकी नियुक्ति रद्द कर दी जाएगी। उन्हें क्षेत्रीय पदाधिकारी को कहा गया कि 30 नवंबर 2022 के उपरांत मुख्यालय स्तर से पुरानी और तथा नई नियुक्तियों का आंकड़ा जिलों से मांगा जाएगा, जिससे रिक्त पदों की जानकारी हो सके तथा रोस्टर क्लियरेंस के उपरांत नई नियुक्ति हेतु अधियाचना की जा सके। तो ये बहुत बड़ी यही है ऑफिशियल जो प्रेस विज्ञप्ति है। ये आप इसका पूरा आप शुरू में सोच सकते हैं कि ये तो उनके लिए है। हाँ, शुरू में उनके लिए है जो दस हज़ार चार सौ उनसठ किसी कारणवश वो योगदान अभी तक समर्पित नहीं किए, उनके लिए कहा जा रहा है कि 30 नवंबर तक आइए, आप सुनिश्चित करें, नहीं तो आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। मतलब क्या है कि ये जो भी है नई नियुक्ति से रिलेटेड, उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट जिसका इंतजार कर रहे थे उन्हें उन्होंने क्षेत्रीय पदाधिकारियों को कहा 30 नवंबर 2022 के उपरांत मुख्यालय स्तर पुरानी तथा नई नियुक्तियों का आंकड़ा जिलों से मांगा जाएगा, जिससे रिक्त पदों की जानकारी हो सके तथा रोस्टर क्लियरेंस के उपरांत नई नियुक्ति हेतु अधियाचना की जा सके। मतलब ये है कि पुरानी जो सीटें हैं उसमें अगर कोई अभ्यर्थी ज्वाइन नहीं किया तो 30 नवंबर तक ज्वाइन करेंगे, नहीं करेंगे तो उनको ये माना जाएगा कि वो पद जो है उनकी नियुक्ति रद्द कर दी जाएगी, अब दोबारा उनकी नहीं होगी। और वो जो वैकेंसी जो होगी टोटल पुरानी हो या नई हो जो खाली है वो सारी नई दरोगा बहाली में चाहे है जो कि आपको होगी। और ये जो है आपको दोनों के लिए दस हज़ार चार सौ उनसठ जो है ये सिर्फ BIHAR DAROGA और बिहार सिर्फ दरोगा के लिए नहीं, बिहार सिपाही के लिए भी दोनों मिलाकर दस हज़ार मतलब उन लोगों को कहा गया। और ये दोनों वैकेंसी फिर से जो कि आपको ये मांगा जाए रिक्त पदों की जान। उसके बाद क्या होता है, रोस्टर क्लियरेंस होता है, जो मैंने कल भी बताया था कि मतलब कितनी सीटें किस कैटेगरी की, जनरल की कितनी है, बीसी की कितनी है, ईबीसी कितनी है। तो ये है जो कि ऐसा नहीं है कि एक दिन में बन जाता है, इसमें थोड़ा सा समय लगता है, सभी जगहों से मांगा जाता है, जहाँ जहाँ स्थापना है उसकी, वहाँ से जब तक रिपोर्ट नहीं आती है कि पहले कि कौन सी कैटेगरी कितने लोग काम कर रहे, अब कितनी वैकेंसी है, तभी है जो कि, तो यही लिखा हुआ है कि रिक्त पदों की जानकारी हो सके तथा रोस्टर क्लियरेंस के उपरांत नई नियुक्ति हेतु अधियाचना की जा सके। मतलब स्पष्ट रूप से है कि अब BIHAR DAROGA और बिहार सिपाही का विज्ञापन निकलेगा, लेकिन अभी जो है वो जो चर्चाएं थी आज निकलेगी कल निकलेगी वो खत्म हो गई, लेकिन निकलेगी जरूर, क्योंकि उसकी चर्चा प्रेस विज्ञप्ति में भी कल हुआ है। और अखबारों में क्या इससे संबंधित है इसी लेटर के आलोक में, तो देखते हैं। Bihar Police में है जो कि अगले माह से, मतलब अगले माह उम्मीद की जा रही है दिसंबर 2022 में कि BIHAR DAROGA और बिहार सिपाही का विज्ञापन एक साथ जारी हो सकता है। Bihar Police में जल्द ही नई बहाली होगी। पुलिस मुख्यालय ने दरोगा और सिपाही समेत अन्य पदों पर बहाली को लेकर दिशा निर्देश जारी, उसी का उल्लेख है तीस नवंबर तक पुलिस। तो ये जो है मतलब Bihar Police में अगले माह है जो कि आपको BIHAR DAROGA और बिहार सिपाही का विज्ञापन आ सकता है। तो उसको है जो कि आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, और क्योंकि हो सकता समय लगे तो जनवरी 2023 में भी आ सकते हैं, लेकिन अब जो है आपकी प्रक्रिया शुरू हो गई और उनके लिए उम्मीद है जो तैयारी कर रहे हैं और किसी कारणवश उनको ना तो BIHAR DAROGA में रिजल्ट है या प्री है या फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ, दरोगा हो सिपाही हो इन सब में, तो उनका या जो है बीपीएससी प्री में भी रिजल्ट, तो उनके लिए एक अच्छी खबर है कि नई नियुक्ति को मुख्यालय को भेजने को कहा गया है तीस नवंबर के बाद। ये जो प्रक्रिया शुरू होगी आपको तीस नवंबर के बाद शुरू होगी। और कितनी पदे है जो कि आपको अभी जो पुरानी जो डाटा है उसके इससे पहले जो कि ये देख लेते हैं कि पुरानी जो डाटा है BIHAR DAROGA की कितनी खाली थी। इसको तो उसको बाद में देखेंगे, डाटा जो है खुलेगी तो पंद्रह सौ उनचालीस फार्मासिस्टों को भी होगी भर्ती। तो बिहार में जल्द ही पंद्रह सौ उनचालीस फार्मासिस्टों की बहाली, बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने राज्य में पंद्रह सौ उनचालीस फार्मासिस्टों की बहाली दिसंबर में जारी करने का निर्णय लिया है। अप्रैल 2013 के पहले सभी रिक्त पदों को भर दिया जाएगा। राज्य में फार्मासिस्ट के मूल कोटि चौबीस सौ अट्ठासी, जिनमें पंद्रह सौ उनचालीस पद खाली, मतलब ये भी वैकेंसी है जो कि आपको जल्द ही बिहार तकनीकी सेवा आयोग पर जारी होगा। अब आते हैं दूसरी खबरों पर।
तो मैं इसको दिखाना चाह रहा था कि आपको कि कितनी जो है, हालांकि ये अब अपडेट होगी, ये जो है जो डाटा है जो मैं दिखाने जा रहा हूँ ये पुरानी डाटा है जो तीन से चार महीना पहले है जो कि आया था। ये आप देख सकते हैं Bihar Police के BIHAR DAROGA का जो, क्योंकि अभी जो बाईस सौ तेरह और जो ये ज्वाइन करें वो इसमें माइनस होगा, तो दरोगा कितनी आ सकती BIHAR DAROGA की, तो ये आप देख सकते हैं। डिजिग्नेशन BIHAR DAROGA मैंने लिखा सब, हालांकि इसका नाम जो होता है पुलिस सब इंस्पेक्टर है। और अठारह सौ अठारह हज़ार दो सौ उनचास पद है जो कि आपको स्वीकृत है। टोटल सैंक्शन पोस्ट जो है बिहार में कितनी है, अठारह हज़ार दो सौ उनचास। अभी उस समय के हिसाब से अभी हालांकि इसमें चेंजिंग हुई नौ हज़ार पाँच सौ तैंतीस है और सतासी सौ सोलह है जो कि ये पद कभी भी खाली, अगर कितनी भी घटते तो जिस तरह की चर्चा है तेईस सौ चौबीस सौ ये देखना पड़ेगा। इसमें परिचारी परवर सार्जेंट का कितना पद है, तो ये तेईस सौ के आसपास वैकेंसी की चर्चा है, लेकिन लेकिन इतनी तय है कि दो हज़ार से अधिक पदों का विज्ञापन है। उसी तरह Bihar Police का है जो कि Bihar Police में चौरासी हज़ार दो सौ अंठावन स्वीकृत पद है, काम कर रहे हैं सड़सठ हज़ार, अभी भी सोलह हज़ार पाँच सौ तीस, मतलब ये भी है जो कि दस हज़ार के अराउंड है जो कि वैकेंसी अगले माह है जो कि आ सकती है। तो ये है जो कि आप लोगों को तैयारी करने वाले की एक उम्मीद जगी है कि लग रहा था कि अब आएगी अब आएगी, लेकिन अब जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आने अब शुरू हो गए हैं। अब आते हैं दूसरी खबरों पर। तो ये आपने देखा फार्मासिस्ट और BIHAR DAROGA, ये सब जो विज्ञापन है वो दिसंबर में आने की उम्मीद है। अब आते हैं सड़सठवीं बीपीएससी का क्या चर्चा है, क्योंकि कल मैंने बताया था कि कुछ अपडेट सोशल मीडिया से आ रही है और सड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा में रिजल्ट के सुधार की ये चर्चाएं हैं। और अभ्यर्थी के एक दल है जो कि पांच सूत्री मांगों का ज्ञापन सौंपा है, जिसमें है जो कि सड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा का सामान्य वर्ग का कट ऑफ एक सौ तेरह चला गया, जो इन लोगों के लिए उचित नहीं है। फाइनल आंसर की जारी, उसमें भी आठ नौ प्रश्न बदले गए हैं, इससे अभ्यर्थी योग्य अभ्यर्थी बाहर हो गए। अभ्यर्थी गलत प्रश्नों को हटाने और आंसर की, की जारी रिजल्ट का है जो कि मांग कर रहे हैं। और अड़सठवीं में अगर निगेटिव मार्किंग ले तो विकल्प को हटाया जाए, जो ई ऑप्शन है उसको है जो कि हटाने का कहा जा रहा है। एक पाली में ही आयोजित हो और विशेषज्ञों को बुलाकर दिखाया जाएगा। इसके बाद कुछ नहीं, इसके पहले भी मॉडल आंसर जारी करने पर आपत्ति की मांग की गई थी। मतलब आज जो है जैसी सोशल मीडिया पर चर्चाएँ हैं कि आज है जो कि एक्सपर्ट को बुलाया जाएगा और भी अभी भी जो फाइनल आंसर की उस पर भी आपत्ति है। अगर इसमें चेंजेज होते हैं, हालांकि ऐसी इतना आसान नहीं है कि चेंज होंगे, लेकिन फिर भी अगर दो तीन प्रश्न भी चेंज होते हैं तो उसके जो कि रिजल्ट में असर होगा। कट ऑफ पर है जो कि दो अंकों का नहीं, अगर क्योंकि पुराने जो क्वालिफाई किए हों उनको हो सकता है कि रखने पर आपको पाँच से दस, पाँच से आठ मार्क्स भी अंतर आ सकते तो लेकिन ये सिर्फ उम्मीद पर है, लेकिन फाइनली जो है बीपीएससी को करना कि क्या एक्सपर्ट मानते हैं कि क्वेश्चन अगर नहीं मानेंगे तो फिर कोई मतलब नहीं है, फिर यही रिजल्ट है जो कि, क्योंकि आपने देखा होगा कि मेंस का फॉर्म है और मेंस का फॉर्म का भी डेट का ये लोग मांग कर रहे हैं। तो देखते हैं कि आगे क्या होता है। तो आज का दिन है जो कि और रिजल्ट मतलब सड़सठवीं बीपीएससी जो रिजल्ट में संशोधन का प्रयास कर रहे हैं कि हो जाए किसी तरह और मेरा रिजल्ट, उनके लिए महत्वपूर्ण दिन होने वाला है। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। मैकेनिकल इंजीनियर के 921 पदों पर होगी भर्ती। कहाँ होगी? उत्तर प्रदेश में होगी। जल निगम शहरी विद्युत तांत्रिक अभियंता के 921 पदों पर होगी। एक सौ अंठानवे सहायक अभियंता, सात सौ तेईस अवर अभियंता। इन पदों पर पहले जल निगम नियमावली में बदलाव करेगा और ये होगा अवर अभियंता के अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से होगा। और भर्ती को जल निगम प्रबंधन में साठ से बढ़ाकर अभी बासठ वर्ष सेवानिवृत्ति की जो उम्र है उस पर सहमति नहीं बन पाई है। अब आते हैं दूसरी खबर पर। समूह ग, ये भी उत्तर प्रदेश से समूह ग का है जो कि भर्ती के अध्यासना मांगा गया। तीस नवंबर तक अनिवार्य रूप से उत्तर प्रदेश सेवा चयन आयोग को भेजने का निर्देश दिया गया है। तो ये भी है जो कि जो समूह ग वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं उनके लिए अच्छी खबर है। अब आते हैं सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज में सोलह नए विषयों पर है जो कि 2022-23 में है जो कि पढ़ाई होगी। उसमें कौन कौन है? स्नातक स्तर पर artificial intelligence, internet of things, machine learning, data science, cyber security और भी जो है इस सत्र से जो कि आरंभ होगा। स्नातक स्तर पर भी और कौन कौन processing and preservation, mining engineering. तो सीटों की संख्या है जो कि स्नातकोत्तर स्तर पर है जो कि छियानवे से बढ़कर कितने हो गए, एक सौ छब्बीस सीटें हो गई है। तो ये जो है आपको सोलह नए विषयों पर भी पढ़ाई होगी दो हज़ार बाईस, दो हज़ार जो है बाईस तेईस के सत्र पर। तो इन्हीं के साथ धन्यवाद।